शुभ्रांश जी, जो कह रहे हैं यहाँ पर राकेश जी कि पहले भी हवा बनाने की पूरी कोशिश की गई थी, कहीं ऐसा ना हो इस बार भी हवा निकल जाए, और हर बात पर जेपीसी की मांग पर ही क्यों अड़ जाता है विपक्ष?
देखिए शिरीन, अगर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुनकर पहुंचे हैं संसद में तो क्या वहां वो कैंटीन और सरकारी बंगले का लाभ लेने के लिए बैठे हुए हैं? अगर शक की सुई है और लोगों का लाखों करोड़ रुपया नुकसान हो रहा है बाजार के अंदर, तो वो किस लिए बैठे हैं? क्या वो उसमें शामिल नहीं हो सकते जेपीसी में? पहली बात ये। लेकिन उससे बड़ी गंभीर बात, शिवम त्यागी बार बार कह रहे थे कौन है शुभ्रांश राय, कौन है संजय सिंह, कौन है Rahul Gandhi. मान्यवर, मैं बताता हूं, हम हिंदुस्तान की उस आम जनता की आवाज है, वो 40 लाख लोगों की आवाज है जिनका पैसा सहारा में जमा है और उनके 25,000 करोड़ पे ये सेबी जिसको बचाने के लिए आप बैठे हैं वो डंक मार के बैठा हुआ है। और ये जो आपके लोग मार्केट एक्सपर्ट जो LIC का हवाला दे रहे हैं, कभी पूछिए अपने दामन में झांक कर, उस देश के आम जनता के पैसे का क्या हुआ? ये वही सेबी है ना? एक बार भी इस पे जवाब आया? आप वही भारतीय जनता पार्टी हो ना जो चुनाव से पहले लोगों का फॉर्म भरवा रहे थे। तो हम उस देश की आम जनता, गरीब जनता और इस पैनल में बैठे हुए तमाम लोग, एक आपको छोड़ दिया है तो सबने लगभग लगभग सहारा के उस इन्वेस्टमेंट स्कीम में अपना पैसा जमा किया होगा जिसमें 5 साल में डबल और 7-8 साल में ट्रिपल होता था। ये वो सेबी है और उस सेबी के उसी चीफ के बारे में बात हो रही है, माधवी जी के बारे में, जिनका ये भ्रष्टाचार दिख रहा है। दूसरी बात, बिल्कुल सत्य कहावत है भैया, बचपन में किताबों में पढ़ा था, सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। क्या इस देश में एक भी आईएएस अफसर, एक भी आईआरएस अफसर इस लायक नहीं था कि वो सेबी चीफ की कुर्सी पे बैठ पाता? एक प्राइवेट पर्सन आईसीआईसी डायरेक्ट का एमडी, डायरेक्टर बोर्ड, जो भी आपको कहना हो कहिए, she is one of the best eligible candidate for SEBI chairman. Narendra Modi ji का आखिर क्या रिश्ता है, बताना पड़ेगा आपको देश को।
ठीक है, चलिए मैं जवाब लेती हूँ।
और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, सवाल देखिए, कागजों पे मत
शिवम त्यागी, इस पर जवाब दीजिए आप।
मिनट शिरीन जी, मुझे भी 10 सेकंड दीजिएगा।
घुमाइए। वो 20,000 करोड़ रुपए जो अडानी की ऑफशोर कंपनी में है वो किसके हैं, ये जवाब देना पड़ेगा।
आ रही हूँ रीना जी, फिर उसके बाद आपके पास आती हूँ। शिवम त्यागी, ठीक है,
Thank you,
बाकी आपको जो हिंदू मुसलमान पाकिस्तान करना हो करिए, जवाब आप दीजिए।
चलिए अब जवाब लीजिए। शिवम त्यागी से जवाब ले लेते हैं अब।
thank you. Shubhransh Rai अकेले इस देश के नागरिक नहीं है और अकेले इस देश के ठेकेदार नहीं है और Congress इस देश की अकेली पार्टी नहीं है। जैसे शुभ्रांश राय है वैसे ही अडानी है, वैसे ही शिवम त्यागी और वैसे ही शिरीन है। तो शुभ्रांश राय टीवी पर आकर क्या ज्ञान देते हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है, कोर्ट उस पर क्या टिप्पणी करता है ये महत्वपूर्ण है। उन्हीं 24 मामलों में से मैं फिर से कहता हूं 22 मामलों में क्लीन चिट हुआ है, 2 मामलों पर जांच है। यही सब बातें आपने तब भी कही थी। एक और चीज कहना चाहता हूं, एक कहा गया कि बोफोर्स ये तो चलता ही है, बोफोर्स में सबूत जो है बाहर से जुटा जुटा कर लाए गए और बाहर से ही तो मंगाए थे सबूत। कहा था ना hindenburg को 42 पेजेस का नोटिस इशू करके कि आइए दीजिए सबूत, भाग गए वो, नहीं मिले सबूत। अब आगे आते हैं, जिस तरह की स्थितियां बनी और जैसी जैसी चीजें हुई है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बात हुई है, बहुत सिंपल सा मोडस ऑपरेंडाई है। पहले शॉर्ट सेलिंग के लिए कंपनी के बारे में फर्जी खबर प्लांट करो, अगर उसको रेगुलेट करने वाली बॉडी उसको सही साबित कर दे कि नहीं जांच सही जा रही है और कोर्ट उस पर यह ठप्पा लगा दे कि जांच सही जा रही है, तो उस रेगुलेटरी बॉडी पर ही सवाल उठा दो, कोई बात नहीं।
ठीक है,
अगर इससे भी बात नहीं बनेगी तो कल तो hindenburg सुप्रीम कोर्ट पर भी सवाल उठा देगी, कहेंगे नहीं नहीं जांच होनी चाहिए इस बात में।
ठीक है, ठीक है। रीना गुप्ता, आप इसका जवाब दीजिए, फिर मैं अरुण केजरीवाल जी से एक इंपॉर्टेंट सवाल करूंगी, लेकिन आप पहले इसका जवाब दीजिए। कोर्ट पर भी भरोसा नहीं है क्या विपक्ष को?
कोर्ट पर बिल्कुल भरोसा है सुप्रीम कोर्ट को, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार, केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को गुमराह किया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने सेबी की कमेटी को बोला था कि सेबी की कमेटी इसकी जांच करेगी।
ठीक है।
वही सेबी जिसकी चेयरपर्सन है माधुरी बुच। और तो सुनिए आप, और सुनिए, और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट सुनिए आप, जो सेबी की एक और गवर्नेंस कमेटी है।
और सुप्रीम कोर्ट ने माना उसको, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कैसे हुआ? लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने माना उसको।
अभी शांत हो, इनको शांत करवाइए पहले, इनको
नहीं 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 रीना
शिवम एक सेकेंड,
पहले शांत करवाइए,
जी, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट
शिवम एक सेकेंड, शिवम
इनको शांत करवाइए पहले।
सुप्रीम कोर्ट
समय कम है, इस पर बहस नहीं करते हैं, पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं प्लीज, दोनों से रिक्वेस्ट है मेरी।
चुप होइए आप, चुप होइए आप।
जल्दी से रीना फटाफट।
देखिए, पहली कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ये रही कि सेबी को बोला गया तहकीकात करने के लिए, सेबी की चेयरपर्सन का खुद इन्वेस्टमेंट है उन फंड्स में जिनकी तहकीकात होनी थी। दूसरी बात, आप देखिए सेबी की जो गवर्नेंस कमेटी है उसमें अडानी के समधी सिरिल श्रॉफ बैठे हुए हैं, तो ये तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ही भरा पड़ा है इस सरकार में।
ठीक है, ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की जो बात हो रही है अरुण केजरीवाल जी, मैं चाहती हूं आप इसे यहां पर बेहतर तरीके से समझाएं, और इसी को लेकर विपक्ष कह रहा है कि जांच होनी चाहिए। कम समय सर, जल्दी में समझाइएगा।
देखिए, जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है तब होता है जब वो इन्वेस्टमेंट जारी रहता। आज भी ये इन्वेस्टमेंट 2019 में खत्म हो चुका था, ये मुद्दा 2019 का नहीं है। ये क्यों कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को लेकर बार बार एक ही चीज की चर्चा कर रहे हैं और सभी को गुमराह कर रहे हैं। दूसरी बात ध्यान में रखिए कि जिस दिन वो सेबी की चीफ बनी थी उसके पहले उन्होंने ये इन्वेस्टमेंट से हाथ धो लिया था, निकल चुकी थी, और ये उन्होंने वापस
जी सर,
झूठ बोल रहे हैं आप।
स्पष्टीकरण किया है, ये क्लैरिफिकेशन दिया है कि मैं नहीं है।
ठीक है सर। सर इस पर एक लंबी बहस हो सकती है, विस्तार से इस पर चर्चा हम आगे भी करेंगे, मेरे पास वक्त की कमी थी। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ यहाँ पर आने के लिए, जुड़ने के लिए और इस खास बातचीत के लिए। हुंकार में फिलहाल इतना ही, खबरें लगातार जारी हैं।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।